मुझे पता है कि तुमने इसके पहले patra lekhan पे बहुत सारी वीडियोस देखी, लेकिन ये वीडियो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट और सबसे ज़्यादा छोटी होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आप लोग को बहुत ही आसान, बहुत ही आसान ट्रिक बताने वाला हूँ। तुम्हें कुछ भी नहीं करना, तुम्हें सिर्फ देख लेना है, तुम देख के ही सीख जाओगे तुम्हारा पूरा patra lekhan, क्योंकि ना ही इसके अंदर तुम्हें टेंसेज आनी ज़रूरी है कि तुम्हें यहाँ पे, अ, मतलब वर्ड को बनाने में, वाक्य को बनाने में दिक्कत होगी। भाई कुछ भी नहीं करना, सिर्फ सुन करके तुम चले जाओगे ना, पूरे मार्क्स लेकर के आओगे, पूरे मार्क्स लेकर के आओगे। तो मैं सबसे पहले शुरुआत करूंगा आप लोग के औपचारिक पत्र से। तो देखो, सबसे पहले औपचारिक पत्र का जो फॉर्मेट है वो कैसा होता है। सबसे ऊपर में आएगा आप लोग का पता, पता के बाद आप पता कौन सा, आप लोग का खुद का पता। उसके बाद आप लोग लिखोगे दिनांक, जो भी डेट होगी। उसके बाद आप लोग लिखोगे सेवा में, जहाँ पर भी आप लोग देख रहे हो सेवा में, अ, प्रधानाचार्य जी और ये स्कूल, जो भी स्कूल होगा। उसके बाद आप लोग को विषय लिखना है। विषय लिखने के बाद आप लोग लिखोगे श्रीमान जी या फिर महोदय, ठीक है, चाहे श्रीमान जी लिख दो, चाहे आप लोग यहाँ पे महोदय लिख दो। उसके बाद आप लोग अपना जो है लेटर को स्टार्ट कर दोगे। इसके अंदर आप लोग को एक चीज़ का ध्यान देना है, आपको पते के बाद एक लाइन छोड़नी है। उसके बाद आप लोग को सेवा में जो लिखोगे उसके बाद भी आपको एक लाइन छोड़नी है, विषय के बाद भी आप लोग को एक लाइन छोड़नी है, और जहाँ से श्रीमान महोदय लिखोगे वहाँ से आप लोग को अपने लेटर को स्टार्ट कर देना है। कैसे स्टार्ट करोगे अभी समझाऊंगा, उसके पहले अभी देखो, जैसे तुम्हारा लेटर कंप्लीट होता है लास्ट में लिख दोगे धन्यवाद, आपका आज्ञाकारी या आपका आभारी। शिष्य होगे तो आपका आज्ञाकारी लिख दोगे या फिर आभारी लिख दोगे, नाम लिख दोगे अपना, और जहाँ से भी तुमने भेजा है वो भी सब, सब चीज़ें लिख दोगे, ठीक है। यह आप लोग का औपचारिक पत्र का फॉर्मेट था। अनौपचारिक पत्र का फॉर्मेट कैसा होता है, सबसे ऊपर में आएगा आप लोग का पता, ठीक है। पता के बाद लिखोगे अपना दिनांक, जो भी डेट होगी। उसके बाद लिखोगे प्रिय मित्र, भाई बहन आदि, जिसको भी तुम ये पत्र लिख रहे हो। उसके बाद बहुत सारा प्यार या फिर स्नेह, ठीक है। अब इसको लिखने के बाद अपने पत्र का जो है स्टार्टिंग कर दोगे। किस तरीके से करोगे समझाऊंगा, पहले इतना देख लो। जैसे तुम्हारा लेटर एंड होगा, आपका मित्र, आपका भाई, आपका बहन आदि लिख करके पत्र लिखने वाले का नाम, मतलब कि अपने खुद का नाम आप लोग लिख रहे हो, अपना नाम लिख करके मत आना, जो नाम तुम्हें दिया गया होगा उसी को लिख करके आना। अब एग्जाम्पल देख लेते हैं, फिर जल्दी से ख़त्म कर देंगे। तो ये रहा आपका औपचारिक पत्र। अपने विद्यालय के प्राचार्य को संध्याकालीन खेल की उचित व्यवस्था के लिए पत्र लिखिए, ठीक है। अब इस पत्र को किस तरीके से लिखोगे, सबसे ऊपर में तुम अपना पता लिख दोगे। पता लिखने के बाद चाहे तो दिनांक लिखो चाहे ना लिखो, वो आपकी मर्जी है। उसके बाद आप लोग को लिखना है सेवा में श्रीमाना प्रधानाचार्य जी, और उसके बाद अपना जो भी स्कूल है उसको लिखने के बाद एक लाइन छोड़ के विषय लिखोगे। विषय जो भी होगा आप लोग का विद्यालय में संध्याकालीन खेलों की उचित व्यवस्था के संबंध में। और एक चीज़ का ध्यान देना, विषय आप लोग का जो सब्जेक्ट होगा वो टाइटल की तरह होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप लोग दो लाइन के अंदर कंप्लीट करो, वो विषय माना नहीं जाएगा, उसके मार्क्स कट जाएंगे। आपको सोच समझ करके उतना ही लिखना जितना एज it is उसके अंदर इंपॉर्टेंट है, वरना आप लोग जो है सीधा के सीधा अपने क्वेश्चन से उठा करके टाइटल को लिख सकते हो, भाई बना सकते हो। जैसे ये, ये टाइटल आप लोग का एज it is उससे उठाया गया है जो आपका क्वेश्चन है। उसके बाद एक लाइन छोड़ के महोदय लिखोगे।
उसके बाद तो यार तुम्हारा ऑटोमेटिक, तुम बचपन से लिख करके आ रहे होगे लीव अपना। आपसे सविनय निवेदन है कि मैं रोहित कुमार इस विद्यालय में जो आगे लिखा है अध्ययनरत, इसको लिखो चाहे ना लिखो चल जाएगा यार। देखो ज़्यादा डीप में भारी लैंग्वेज मत प्रयोग करना, जितना ज़्यादा ईजी हो सके उतना ज़्यादा ईजी पीजी रखोगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा। कक्षा दसवीं का छात्र हूँ, इस विद्यालय में कई छात्र, और ऐसे करके अपना पूरा लेटर कंप्लीट कर दो। लास्ट में तुम धन्यवाद लिख करके दिनांक लिख दोगे, स्थान लिख दोगे, आपका जो आगे कार्य शिष्य जो भी है, ठीक है। इतने में तुम्हारा ये जो लेटर है वो कंप्लीट हो गया। अब तुम्हारा अनौपचारिक का एग्जाम्पल देखो, सबसे ऊपर में लिखोगे तुम अपना पता और दिनांक। हाँ, पता और दिनांक तुम्हारा लिखना इंपॉर्टेंट है, चाहे तो दिनांक ऊपर लिख दो, चाहे तो दिनांक नीचे रख दो। मैं यहाँ पे जो दिखा रहा हूँ आप लोग को उसके अंदर दिनांक ऊपर है, आप लोग दिनांक को नीचे लिख देना, एज इट इज़ लिख देना। मान लो टीचर को ना पता हो, लेकिन ये जो फॉर्मेट है वो गलत नहीं है। उसके बाद आप लोग लिखोगे प्रिय मित्र भरत, जो भी होगा आप लोग के दोस्त का नाम। उसके बाद नमस्ते, ईश्वर की असीम अनुकंपा से मैं यहाँ पर सकुशल हूँ और तुम्हारे कुशल होने की कामना करता हूँ। मैंने कल शाम को तुम्हारे पिताजी को फ़ोन किया था, उनसे ज्ञात हुआ कि तुमने दसवीं बोर्ड की परीक्षा में आगरा मंडल में प्रथम स्थान प्राप्त किया है। यह समाचार सुनकर मेरा मन खुशी से भर गया। दसवीं बोर्ड में मतलब वही मतलब परीक्षा में इसने इसके दोस्त ने टॉप करा है, ठीक है, तो इसलिए ये जो है उसको मतलब बधाई दे रहा है। तो इस तरीके से तुम मना करके जो है लिख दोगे नीचे तुम्हारा मित्र, जो भी है तुम्हारा नाम पवन, जो भी तुम्हारा नाम है, ठीक है, वो लिख दोगे। इसके बाद तुम्हारा जो पूरा लेटर है वो कंप्लीट हो गया। अगर नहीं समझ में आए तो फिर से रिवाइंड कर लो।